मित्रों, अब तक हमने विद्युत प्रवाह के चुंबकीय प्रभाव के बारे में यह जाना है कि पूर्व निर्धारित विद्युत धारा संयंत्र के जरिए चुंबकीय प्रभाव से संबंधित कुछ नियम बने हैं। गैल्वेनोमीटर एक ऐसा विद्युत यांत्रिक उपकरण है जो विद्युत संयंत्र के सिद्धांत पर ही कार्य करता है। इसका उपयोग विद्युत प्रवाह का पता लगाने के लिए और उसकी दिशा को दर्शाने के लिए किया जाता है। गैल्वेनोमीटर स्थायी चुंबकीय क्षेत्र में मुख्य आधार देने वाली एक धुरा होती है, जो तारों के कुंडल की सहायता से बनाई जाती है। इसे धुरी कहा जाता है। यह तार का कुंडल एक पतली सुई या संकेतक से जुड़ा होता है, जो एक अचूक अर्थात कैलिब्रेटेड स्केल पर घूमता है। एक छोटी सी मरोड़ी हुई स्प्रिंग तार के कुंडल को पुनः शून्य मापन पर ले आती है। एक छोटा सा प्रयोग करें जिससे हम यह जान पाएँगे कि गैल्वेनोमीटर किस प्रकार बनाया जाता है। यहाँ पर हम स्प्रिंग और तारों के कुंडल के स्थान पर वृत्ताकार अर्थात रिंग चुंबक और रोजमर्रा इस्तेमाल की जाने वाली तारों का उपयोग करेंगे। यह ढांचा गैल्वेनोमीटर के कार्य को समझने में हमारी मदद करेगा। एक प्लास्टिक की बोतल को इस तरह काट लें कि उसकी दीवार भी बनी रहे और निचला पेंदा भी। धागे की मदद से दो वृत्ताकार चुंबक बोतल में डाल देंगे। बारीक तारों से बनी लड़ लेकर उसे पाँच बार बोतल के इर्द गिर्द लपेट लेंगे। इस समूचे ढांचे को रखने के लिए हम वलीद गत्ते का इस्तेमाल करेंगे। कागज के संकेतक को और तश्तरी को दिखाए गए पद्धति से रखें। एक दोहरी ए बैटरी का उपयोग हम ऊर्जा के स्रोत के रूप में करेंगे। जब तारों के जरिए विद्युत प्रवाह बहता है तब चुंबकीय क्षेत्र का निर्माण होता है, जिसके परिणाम स्वरूप सुई में विचलन निर्माण होता है। जब हम स्रोत की आकर्षण विकर्षण में परिवर्तन करते हैं तब सुई की दिशा में भी परिवर्तन आता है। तारों से प्रवाहित होने वाले प्रवाह को हम कम करने के लिए हम परिपथ में पेंसिल का इस्तेमाल कर सकते हैं। कम विद्युत प्रवाह के कारण संकेतक का विचलन भी कम होगा। इस गतिविधि द्वारा हम गैल्वेनोमीटर के कार्य पद्धति को आसानी से समझ सकेंगे। चलिए एक अन्य महत्वपूर्ण संकल्पना को समझते हैं, विद्युत चुंबकीय प्रवर्तन। जब कोई विद्युत सुचालक चुंबकीय क्षेत्र में होता है या विद्युत सुचालक स्थिर होता है और उसके चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र होता है, तब सुचालक में विद्युत प्रवाह की निर्मित होती है। यह महान वैज्ञानिक फैराडे द्वारा दर्शाया गया था। चलिए सिमुलेशन के द्वारा इस सिद्धांत को समझने की कोशिश करते हैं। देखते हैं कि वास्तव में यह किस प्रकार होता है।
जब हम चुंबक को हिलाते हैं, तब प्रेरित किए हुए विद्युत धारा के कारण बल्ब जल उठता है। जब हम चुंबक तारों के कुंडल के अंदर बाहर करते हैं, तब इलेक्ट्रॉन्स की दिशा क्या होती है, इसका निरीक्षण करें। मीटर चुंबकीय क्षेत्र की ताकत को नापता है। यह ताकत चुंबक को हिलाने के कारण बदलती रहती है। जब हम चुंबक को स्थायी रखकर तार के कुंडल को हिलाएँगे, तभी हम समान प्रभाव को देख पाएँगे। एक परिनालिका बनाएँ और उसके दोनों अंतिम छोरों को गैल्वेनोमीटर से जोड़ दें। अब एक छड़ चुंबक लें और उस छड़ चुंबक को तार के कुंडल में रखें। देखिए, गैल्वेनोमीटर में स्थित कागज़ का संकेतक हिल रहा है, जिससे यह पता चलता है कि जब चुंबक को परिनालिका के अंदर या बाहर ले जाया जाता है, तब विद्युत धारा निर्माण होती है। यही समान परिणाम हमें उस स्थिति में भी प्राप्त होता है जब हम परिनालिका को चुंबक के आगे पीछे या फिर इर्द गिर्द घुमाते हैं। इस प्रयोग से हमें इस बात का पता चलता है कि जब भी तार के कुंडल से जाने वाली बल की चुंबकीय रेखाओं की संख्या में परिवर्तन आता है, तब तार के कुंडल में विद्युत प्रवाह शुरू हो जाता है। इसे ही फैराडे का विद्युत प्रेरण का नियम कहा जाता है। जो विद्युत प्रवाह तार के कुंडल में तैयार होता है, उसे प्रेरित विद्युत धारा कहा जाता है। प्रेरित या प्रवर्तन का अर्थ होता है किसी भी प्रकार के भौतिक शरीर से संपर्क के बिना भी निर्मित करना या उसे स्थानांतरित करना। जब परिपथ से जुड़ा हुआ सुचालक चुंबकीय क्षेत्र में संचालित होता है, उस समय फ्लेमिंग के दाहिने हाथ का नियम प्रवर्तन विद्युत धारा की दिशा बताता है। इसका उपयोग जनित्र के तारों की कुंडली में विद्युत प्रवाह की दिशा बताने में होता है। दाएँ हाथ के अंगूठे को बाहर निकालें, तर्जनी और मध्यमा एक दूसरे से लंब में रखें, जिस प्रकार चित्र में दिखाया गया है। सुचालक की गति जो चुंबकीय क्षेत्र के सापेक्ष में होती है, उसकी ओर अंगूठा निर्देश करता है। पहली उंगली चुंबकीय क्षेत्र की ओर निर्देश करती है और दूसरी उंगली सुचालक में प्रेरित अर्थात निर्मित विद्युत धारा के प्रवाह की दिशा को दर्शाती है। पूर्व निर्धारित विद्युत धारा अर्थात दिष्ट प्रवाह सिर्फ़ एक दिशा में प्रवाहित होता है। जैसे ऐसा कोई रास्ता जहाँ पर सिर्फ़ एक ही दिशा से वाहनों की आवाजाही शुरू हो, जिसे एकल मार्ग कहा जाता है। पूर्व निर्धारित विद्युत धारा अर्थात दिष्ट प्रवाह के मामले में इलेक्ट्रॉन्स भी एक ही दिशा में प्रवाहित होते हैं। वारंवारता विद्युत धारा अर्थात प्रत्यावर्ती धारा द्विदिश होती है, अर्थात वह दो दिशाओं में जाती है। प्रत्यावर्ती का अर्थ है वो जो आगे पीछे आती जाती रहती है। इस प्रकार की विद्युत धारा का उपयोग हम हमारे घरों में करते हैं। उसकी आपूर्ति 50 हेड्स में की जाती है। इसका अर्थ है कि वो एक सेकंड में 50 बार अपनी दिशा बदलती है।
प्रत्यावर्ती धारा में इलेक्ट्रॉन्स आगे पीछे होते हैं। ये दिष्ट धारा की तरह स्थिर नहीं होते हैं। जब इलेक्ट्रॉन्स अपनी दिशा बदलते हैं, तब एक सेकंड के लिए बल्ब बंद हो जाता है। हम लोग दिशा बदलने वाली इस गतिविधि को ताड़ ही नहीं सकते हैं और समझते हैं कि बल्ब हमेशा जलता ही रहता है। प्रत्यावर्ती धारा का वोल्टेज और उसकी प्रवाह के मात्रा की भी कल्पना की जा सकती है। इस धारा का आरेख हमेशा दोलानी होता है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन के प्रवाह की दिशा बदलती रहती है। जब तार में प्रतिरोध बढ़ता है, तब प्रवाह और वोल्टेज की मात्रा में आने वाले परिवर्तन का निरीक्षण करें। हम दिष्ट धारा और प्रत्यावर्ती धारा के बारे में जान गए हैं तो क्यों ना एक ऐसे जनित्र की निर्मित करें जो प्रत्यावर्ती विद्युत धारा का निर्माण करें। विद्युत निर्माण में जनित्र उस उपकरण को कहा जाता है जो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। यह काम वह बाह्य परिपथ के उपयोग के लिए करता है। यांत्रिक ऊर्जा के स्रोत के रूप में हम भाप के टरबाइन, गैस के टरबाइन, पानी के टरबाइन या फिर अंततः ज्वलन इंजन या हैंड क्रैंक का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। पहले विद्युत चुंबकीय जनित्र जिसका नाम था फैराडे डिस्क, इसे 1841 में ब्रिटिश वैज्ञानिक माइकल फैराडे ने बनाया था। यांत्रिक ऊर्जा द्वारा एक चुंबकीय क्षेत्र में धुरा से लिपटी और विद्युत धारा से युक्त तार के कुंडल को घुमाया गया, जिससे विद्युत की निर्मित हुई। इसे हर एक आवर्तन में दोहराया जाता है, जिससे प्रत्यावर्ती विद्युत धारा की निर्मित होती है। इस PHET simulation में पानी द्वारा छड़ चुंबक से जुड़े हुए एक पहिए को घुमाया जाता है। चुंबकीय क्षेत्र में बदलाव के कारण तारों में प्रेरित धारा की निर्मित होती है। पानी के प्रवाह में बढ़ोतरी के साथ विद्युत प्रवाह की मात्रा भी बढ़ती जाती है, जिससे बल्ब अधिक मात्रा में जल उठता है। चुंबक के घूमने की अधिकतम गति एक मिनट में 100 परिक्रमण इतनी होती है। लूप की संख्या में परिवर्तन लाने से या फिर उसके क्षेत्र को कम या अधिक करने से भी विद्युत प्रवाह की मात्रा में परिवर्तन आता है। चलिए अब जनित्र के निर्माण की गतिविधि करते हैं। हम पारंपरिक जनित्र नहीं बनाएँगे, वह जनित्र बनाएँगे जिसमें तांबे की तार पर बाह्य बल के परिणाम स्वरूप चुंबक को घुमाया गया है। इसके लिए हम एक बड़ा सा पीवीसी का पाइप लेंगे और विद्युत रोधक से आवरण की हुई तांबे की तार को 400 बार कुंडलाकार में उस पाइप पर लपेटेंगे। दोनों छोर पर जो विद्युत रोधक है उसे बालू के कागज अर्थात सैंड पेपर की सहायता से निकाल लें। तार के दोनों छोरों पर एक एलईडी बल्ब लगाएँ।
एक अन्य तुलना में छोटा पीवीसी पाइप लें और उसे बेनी या तिल्ली की सहायता से बड़े पाइप में इस प्रकार लगाएँ कि वो बिना किसी रुकावट तांबे के कुंडल में परिक्रमण कर सके। इस पाइप में छह वृत्तों का चुंबक अर्थात सिक्स रिंग मैग्नेट रखें। जब चुंबक परिक्रमण करते हैं, तब चुंबकीय क्षेत्र में आए परिवर्तन के कारण तांबे की तारों में विद्युत प्रवाह की निर्मित होती है, जिससे एलईडी बल्ब जल उठता है। इस गतिविधि द्वारा निर्मित विद्युत धारा प्रत्यावर्ती धारा है। अगर हमें दिष्ट धारा की निर्मित करनी है तो हमें विद्युत चलित्र की तरह विभक्त वलय का उपयोग करना होगा। हमने विद्युत चुंबकीय प्रवर्तन के बारे में जाना। इसके साथ हमने दिष्ट धारा और प्रत्यावर्ती धारा की प्रवृत्ति के बारे में भी अध्ययन किया। जनित्र के निर्माण के कारण हम यह बात समझ पाए कि तांबे के कुंडल और चुंबक की मदद से प्रत्यावर्ती धारा की निर्मित किस प्रकार होती है।